दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि जब अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हुआ करते थे, उस समय भारत और अमेरिका की दोस्ती का सुनहरा दौर चल रहा था। यानी भारत और अमेरिका के बीच में इतनी नज़दीकियां पहले कभी नहीं देखी गई जितनी डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल के दौरान देखी गई। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, इन दोनों की विचारधारा एक थी और ये आपस में भी बहुत अच्छे दोस्त थे। मुझे याद है उस समय हमारा ये चैनल तो एक्टिव नहीं था, लेकिन मैंने अपने सेकंड चैनल यानी खंडवा डिफेंस एंड अफेयर्स के ऊपर एक वीडियो कवर की थी। उस समय चैनल का नाम खंडवा हिस्टोरिकल हुआ करता था और वो खबर ये कवर की थी कि भारत अमेरिका से थ्री बिलियन डॉलर्स में तीस की संख्या में प्रीडिएटर ड्रोन्स खरीदने जा रहा है। एक्चुअली हमने उसी दौरान अमेरिका से दो ड्रोन लीज पर भी लिए थे, जो कि हमारी नेवी इस समय इस्तेमाल कर रही है सर्विलांस के लिए। लेकिन ये आर्मर ड्रोन नहीं थे, यानी इनसे हथियार नहीं दागे जा सकते थे। लेकिन ये जो नई डील हमने सेट की थी उसमें हमें हथियारों के साथ ड्रोन्स मिलने वाले थे, यानी ऐसे ड्रोन जो कि सर्विलांस का काम तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ स्ट्राइक मिशन को भी ये अंजाम दे सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि उस समय ईरान के सबसे बड़े कमांडर कासिम सुलेमानी को भी अमेरिका ने इसी ड्रोन की मदद से स्ट्राइक करके मारा था। तो इस ड्रोन का जो हाइप बना हुआ था वो बड़ा नेक्स्ट लेवल का था और ऐसी परिस्थिति में भारत ने इसे खरीदने के लिए डील सेट कर दी, ये बड़ी बात थी। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मैं डील साइन करने की बात नहीं कर रहा हूँ, सेट करने की बात कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर कई सारी कंडीशंस हमने रखी थी। एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि अमेरिका से ये ड्रोन्स अभी तक केवल नेटो कंट्रीज ने ही खरीदे हैं, क्योंकि ये बहुत महंगे हैं। मैंने आपको बताया कि तीस ड्रोन तीन बिलियन डॉलर्स में, तो दुनिया भर के एनालिस्ट यही कह रहे थे कि ये ड्रोन भारत तो खरीद ही नहीं सकता, बिल्कुल नहीं खरीद सकता। लेकिन फिर भी भारत ने डील सेट कर ली थी, हमारी जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस थी वो हमने रख दी। लेकिन दोस्तों इसके बाद फिर इलेक्शन होते हैं और डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन हार जाते हैं। उसके बाद आते हैं जो बाइडन। आप जानते हैं कि जो बाइडन और पीएम मोदी की कभी नहीं बन सकती। और जब जो बाइडन शुरुआत शुरुआत में आए थे तो उन्होंने भारत के खिलाफ काफ़ी हरकतें की थी। पहले देखा था ना अपने वैक्सीन के लिए जो रॉ मटेरियल अमेरिका से आता था वो तक रोक दिया था। तो कहीं ना कहीं भारत और अमेरिका की रिलेशनशिप बस अब यहीं तक सीमित रहेंगे, इस बात की चर्चाएं होने लगी थी। लेकिन फिर भी जैसे तैसे हमने बात को आगे बढ़ाई। जब प्राइम मिनिस्टर मोदी अमेरिका के दौरे पर गए उस दौरान भी प्रीडेटर ड्रोन्स के ऊपर काफ़ी विस्तृत चर्चा की गई, सारी टर्म्स एंड कंडीशंस के बारे में हमने रखा। लेकिन दोस्तों फिर भी कहीं ना कहीं बात नहीं बन रही थी और ये मामला बिल्कुल रुका हुआ था। लगता था कि अभी साइन कर लेंगे तभी साइन कर लेंगे, लेकिन हो कुछ नहीं रहा था। फाइनली अब बताया जा रहा है कि डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से इसे टाल दिया गया है। जी हाँ, यानी अब हम लोग ये ड्रोन्स खरीदें ये पॉसिबल नहीं है, नहीं खरीदेंगे। इसकी जगह अब हम लोग हमारे DRDO के स्वदेशी ड्रोन्स के ऊपर देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर भारत के पास DRDO का एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, वो है हमारा रुस्तम टू। आप जानते हैं कि रिसेंटली इसने कई सारे अपने test वगैरह क्लियर कर दिए और जितनी रिक्वायरमेंट हमें चाहिए थी उतनी ही कैपेबिलिटी ये हमें प्रोवाइड करवाएगा। और वैसे मैं आपको बता दूं कि ये अकेला ड्रोन नहीं है रुस्तम, बराबर, इसके अलावा भी हम लोग कई सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे हैं। इसी के साथ साथ हमारे पास इसराइल के ड्रोन्स का ऑप्शन है। रिसेंटली मैंने आपको वीडियो बनाकर बताया था कि प्रोजेक्ट चीता के तहत हमने इसराइल से जो उसके हेरॉन टीपी ड्रोन्स लिए थे उनके अंदर भी मिसाइलों का इंटीग्रेशन करवा रहे हैं, जिसके लिए हम लोग कुल पाँच हज़ार करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं। तो ऐसी परिस्थिति में प्रीडेटर ड्रोन्स जो हमारे लिए कर रहे थे वही काम हमारे जो पुराने हेरोप टीपी ड्रोन है वही कर देंगे, और साथ ही साथ DRDO के जो ड्रोन्स तैयार हो रहे हैं जो कि आने वाले एक डेढ़ साल में ऑपरेशनल भी हो जाएंगे। क्या मतलब हम लोग हमारी तीनों सेनाओं के लिए कुल तीस ड्रोन्स खरीदे जिसके लिए तीन बिलियन डॉलर्स पे करें। यही तीन बिलियन डॉलर्स का इस्तेमाल हम लोग हमारी प्रोडक्शन कैपेबिलिटी बढ़ाने के लिए कर सकते हैं। तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। आज हम लोग हमारे ड्रोन इस्तेमाल करेंगे जो कम कैपेबिलिटी वाले ही सही, लेकिन इससे हमारी कंपनियों का मनोबल बढ़ेगा, उनकी जेब में पैसा जाएगा, तो इसी पैसे के आधार पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट के काम को वो और आगे बढ़ाएंगे। और हो सकता है कि आने वाले समय में हम लोग ऐसे ड्रोन्स भी बना लें कि अमेरिकन ड्रोन्स भी उसके आगे चाय कम पानी हो, और ये पॉसिबल भी है। और ये ड्रोन क्यों यार, मैंने आपको कल परसों वीडियो बनाकर बताया था कि हम लोग डी पावर बनने वाले हैं, एक्चुअली बनी गए हैं। इतने सारे स्टेल्थ ड्रोन हम लोग जब तैयार कर रहे हैं तो ये ड्रोन कौन सी बड़ी बात है, सब कुछ हम लोग कर सकते हैं, बस थोड़ा सा पैशंस रखने की देर है और हमारी कंपनियों पर विश्वास जताने की देर है, बाकी सब कुछ हो जाएगा। तो इस कदम का मैं स्वागत करता हूं कि अमेरिका से प्रीडेटर ड्रोन्स लेना हमने कैंसिल कर दिया। जय हिंद।